आनंद लो प्रतिदिन जीवन का में आपका स्वागत है। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आज हम उस समस्या पर बात करेंगे जिसका सामना हमारे समाज में कितने ही नौजवान कर रहे हैं और कैसे हम सही सोच पैदा कर उनके अंदर अंतर ला सकते हैं। मेरा इस मामले में विश्वास है कि मैंने बच्चों और युवाओं के लिए अपनी पुस्तक बैटलफील्ड ऑफ माइंड को अनुकूल बना लिया है और मैं उसके लिए वाकई में काफी रोमांचित हूँ। मैं इस तरह से सोचना पसंद करती हूँ कि अगर हम बच्चों को ठीक रखें तो फिर युवाओं को दुरुस्त करने की जरूरत नहीं होगी। मैं सोचती हूँ कि बहुत से लोग सोचते हैं कि वो खुद अपनी सोच है, मगर उन्हें ये पता नहीं कि वो और उनकी सोच दोनों में फर्क है। वो बस यही समझते हैं कि वो जो सोचते हैं वही वो स्वयं है। दुनिया में एक से ज्यादा सूचना तंत्र है। शैतान के पास भी एक सूचना है आपके दिमाग के लिए और ईश्वर के पास भी आपके दिमाग के लिए एक सूचना है। Yesu ने कहा था, अगर आप सत्य को जाने तो सत्य आपको मुक्त करेगा, परंतु आज कितने ही लोग बंधु आए क्योंकि वो झूठ पर विश्वास करते हैं। छलावे का अर्थ है झूठ पर यकीन करना। अगर आप किसी चीज पर यकीन रख रहे हैं, चाहे वो असत्य ही हो, परंतु यकीन है आपका, तो यही हकीकत है। कितने बरसों तक बचपन में मेरा खुद का शोषण हुआ और मैं यही सोच के बड़ी होती रही कि मेरा जीवन कभी अच्छा नहीं होगा क्योंकि मेरा अतीत वाहियात है। परंतु आज ये मालूम है मुझे कि यद्यपि प्रारंभ अच्छा नहीं तो अंत अच्छा होगा। अगर ऐसी ही सूचना हम नौजवानों को कम उम्र में ही देते रहें तो कैसा रहेगा? कितने ही नौजवान हैं ऐसे आज जिन्हें शायद माँ बाप से या स्कूल में दादाओं से या शिक्षकों अथवा जो भी कोई हो उनसे प्रताड़ना ही मिली और अब झूठ पर विश्वास रखते हैं वो। अगर उन झूठ पर विश्वास बना रहा उनका तो जीवन मुश्किल हो जाएगा। आज मेरे मेहमान हैं रान लूस, संस्थापक टीन मेनिया के, जो पिछले 20 साल में 20 लाख से ज्यादा युवाओं तक पहुँच चुके हैं और इन्हें आज अपने बीच पाकर काफी उत्साहित हैं हम। आज हम उनके मिनिस्ट्री के कुछ वीडियो क्लिप्स आपको दिखाने जा रहे हैं।
रॉन लूस संस्थापक हैं टीन मीनिया मिनिस्ट्रीज के, जो कि एक क्रिश्चियन यूथ ऑर्गेनाइजेशन है और जिसकी पहुँच संसार भर के लाखों नौजवानों तक है। सुसमाचार का सत्य बिना किसी समझौते के रॉन उद्घोषित करते हैं और चुनौती देते हैं युवकों को कि अपने स्कूल और समाज में Yesu के लिए खड़े हो जाओ। अपने पैरों पर खड़े होकर ये चिल्लाइए, मुझे क्रूस चाहिए।
शुक्रिया रॉन, आज इस कार्यक्रम में आने के लिए।
मुझे भी अच्छा लग रहा है जॉयस, आपका धन्यवाद।
आपके मिनिस्ट्री को कब से सहयोग दे रहे हैं हम?
कम से कम दस साल हो गए हैं। एक लिफ्ट में अचानक हमारी मुलाकात हुई थी और तब से लेकर आज तक हमेशा आपने हमें सहयोग दिया इन सारे सालों में बच्चों तक पहुँचने में।
हम ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हमारा विश्वास है युवाओं की सहायता पर। मैं खुद एक घायल बच्ची थी जो एक बीमार की समान जवान हुई और फिर मुझे <laughs> जाने कितने साल लग गए अपने जख्मों को भरने का प्रयास करते। अगर मुझे जवानी के उन उन दिनों में सत्य का ज्ञान होता तो कई चीज़ों से बच सकती थी मैं। मैंने अपनी पुस्तक बैटलफील्ड ऑफ माइंड को बच्चों के अनुकूल रूपांतरित कर दिया है। आ, समझ लीजिए आठ से बारह वर्षों तक और आगे चलकर युवा अवस्था तक उपयोगी रहेंगी। आप क्या सोचते हैं, इसकी ज़रूरत है हमें?
मुझे बहुत खुशी है कि एक ऐसी बड़ी मिनिस्ट्री जो आमतौर पर बड़ों की सेवा करती है, आज बच्चों पर ध्यान केंद्रित कर रही है और उनकी भलाई सोच रही है। वैसे तो ये होता उन्हीं बीजों से है जिन्हें आपने बोया है, पर अब अपनी सामग्री को युवा लोगों के अनुकूल बना के बहुत अच्छा किया है आपने। इससे उन्हें युवावस्था में ही सत्य का ज्ञान होगा और फिर वो जो जहर भरे वर्ष है वो लौट के नहीं आएँगे।
मुझे यकीन है आज बहुत से लोग जो ये देख रहे हैं उनके कईयों के बच्चे नहीं होंगे या बड़े हो चुके होंगे, इसलिए उन्हें लगता होगा ये कार्यक्रम उनके लिए नहीं है। पर मेरे भी बच्चे सारे बड़े हो चुके हैं और मैं ये रवैया अपना सकती थी, मगर मुझे ये एहसास है कि आज के बालक ही कल के वयस्क होंगे और और वही इस देश के भविष्य हैं।
सच है।
और अगर हम इन सारी गंदी सूचनाओं से लड़ने के लिए जो उनके पास हैं कुछ नहीं करते, मेरे ख्याल से आज इसी बारे में हम बातचीत करने वाले हैं। इतनी गंदी जानकारियां उपलब्ध हैं आज। मेरे पति कहते हैं खामोशी रजामंदी होती है। अगर हम उन्हें कुछ और नहीं बताएँगे तो इसका अर्थ यही होगा कि हम सहमत हैं वो जो कर रहे हैं उससे। अगर हमें अपने खुद के भविष्य में निवेश करना है तो उनकी सहायता करनी होगी।
ये काफ़ी दिलचस्प है कि आप इसे बैटलफील्ड ऑफ the mind कहती हैं, क्योंकि सचमुच ये एक रण चल रहा है दिमागों में, हृदय में और आत्माओं में। इस संपूर्ण पीढ़ी को लेकर बहुत से लोग सोचते हैं, मैं जब बच्चा था तो मुझे भी परेशानी थी, फिर भी जैसे मैंने चला लिया तो ये भी चला लेंगे, पर उन्हें सचमुच अंदाज़ा नहीं कि कैसे इस जंग के बीच ये बच्चे खुद को पा रहे हैं। आज जो चीज़ें युवाओं के बीच हो रही हैं वो अमरीकी इतिहास में पहले कभी नहीं हुई थी। जैसा आपने कहा, ये अमरीकी इतिहास की सबसे बड़ी पीढ़ी है, इसीलिए हमें ख्याल रखने की आवश्यकता है कि वो क्या सोचते हैं और क्या करते हैं, क्योंकि यही तो अमेरिका बनेगा।
बिल्कुल।
इन्होंने ही संस्कृति को रूप देना है, यही किताबें लिखेंगे, कंपनियों को चलाएँगे, दफ्तरों और हर कुछ में काम करेंगे। इसलिए क्या इन पर असर डाल रही है उसकी चिंता करनी है। सिर्फ चार प्रतिशत बाइबल में यकीन रखने वाले मसीह होने वाले हैं।
ये बात फिर से बताइए, मैं सुनिश्चित करना चाहती हूँ कि लोग इसे समझें।
केवल चार प्रतिशत बाइबल में विश्वास रखने वाले धर्म प्रचारक मसीह बन जाएँगे। दूसरे विश्व युद्ध की पीढ़ी में यह प्रतिशत पैंसठ था, बेबी ब्लूमर्स के वक्त पैंतीस प्रतिशत, फिर सोलह प्रतिशत और अब केवल चार प्रतिशत रह गए।
तो दूसरे विश्व युद्ध के बाद बाइबल में आस्था रखने वाले नौजवान पैंसठ प्रतिशत से घटकर चार प्रतिशत ही रह गए हैं।
चार प्रतिशत। इसलिए शीघ्र ही कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम उन बच्चों को व्यस्त होने तक छोड़ देंगे तो बस चार प्रतिशत हैं, तो फिर अलग ही अमेरिका होगा।
<laughs> हाँ,
हम जानते हैं कि अधिकतर लोग यीशु के पास बीस के होने से पूर्व ही आ जाते हैं, इसीलिए शीघ्रता जरूरी है। ये जंग है और इसमें जल्दी करनी पड़ेगी, क्योंकि बीस से पहले बांधना जरूरी है इन्हें। और अब कितना समय हमारे पास, पंद्रह सोलह साल की उम्र में पकाव आने लगता है मिट्टी में, इसीलिए समझ लें कि पाँच छः साल ही बचे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सात, जिसके बाद के बीस के वो पूरे हो जाएँगे। हो सकता है आपके यहाँ ऐसे नाबालिग ना हो, पर यह एक ऐसा मसला है जिससे हम सबको जिसकी ओर हमें ध्यान केंद्रित करना पड़ता है, चाहे वो बूढ़ा हो या जवान, पासबान हो या कोई मूढ़मती हो या कोई भी व्यापारी धंधे में जुड़ा बीस से ऊपर का इंसान, हर के ख्याल रखना हमें ज़रूरी है कि बच्चों के साथ क्या चल रहा है, क्या कुछ ऐसा हो रहा है इनके साथ जो अमरीकी इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ था।
हाँ, बिल्कुल।
आज मीडिया की इतनी भीड़ है जो पहले कभी नहीं थी। हम जब बड़े हो रहे थे तो हमारे पास क्या था? रेडियो था, टेलीविजन था, ए एम, एफ एम या ज़्यादा से ज़्यादा आठ ट्रैक वाले टेप थे।
बिल्कुल।
पर आज हर तरफ नई टेक्नोलॉजी है। आ, हम हालांकि टेक्नोलॉजी बुरी नहीं होती है, परंतु इसके द्वारा ही सब कुछ फूका जा रहा है।
हम्म।
आज आईपॉड आए हैं जिनमें हर तरह का वो म्यूज़िक सुना जा रहा है जिसके माँ बाप को ज्ञान नहीं। अपनी टेक्नोलॉजी की बदौलत मीडिया ने हमारे बच्चों तक पहुंचने के ऐसे रास्ते खोज लिए हैं जिनका हमें खुद और कुछ पता है ना एहसास है।
हाँ।
जैसा कि जॉश मैकडॉवल कहते हैं, ये पहली ऐसी पीढ़ी है जो घर के बाहर से ज़्यादा प्रभावित होती है बजाय घर के अंदर से। ये माँ बाप को नज़रअंदाज करती है और इसीलिए जैसे ही बच्चे 16, 17 या 18 साल के हो जाते हैं भयानक भूल कर बैठते हैं और माँ बाप कहते हैं मैं तो सोचता था कि मैंने तुम्हें बेहतर बड़ा किया है। सच तो यह है कि आपने शायद उन्हें बड़ा किया ही नहीं, शायद मीडिया ने उन्हें बड़ा किया है और आपने अपने घर में, अपने बेडरूम में एक आतंकवादी को न्योता दे दिया है जो कंप्यूटर के ज़रिए, टेलीविज़न के ज़रिए एक तरह से बड़ा होता रहा आपके बच्चों के बीच। आजकल के बच्चे औसतन 35 से 55 घंटे हर सप्ताह इंटरनेट और टीवी पर गुजारते हैं। इतना अधिक देखते हैं कि वो उन्हें 35 से 55 घंटे प्रति सप्ताह, एक फुल टाइम नौकरी से भी ज़्यादा है ये।
हाँ।
और ज़रा सोचिए कि आता क्या है वहाँ पर। अधिकार वाहियात चीज़ें, सीडी के ऊपर माँ बाप के लिए सलाह होती है, पर अंदर क्या है उनमें शायद ही आपको पता चलता है। वीडियो गेम्स क्या खूब है वो। कोई बच्चों को हत्या करने की शिक्षा दी जाती है तो कोई वेश्या को कैसे पटा ये बताया जाता है, या फिर सेक्स या वीडियो गेम्स भी होते हैं जिनमें बच्चे, बहुत से बच्चे लिप्त रहते हैं।
हाँ।
कितने ही बच्चे आज जेलों में हैं जिन्होंने वीडियो गेम की मदद से हत्या को अंजाम दिया था। हमारी परवरिश कभी ऐसी नहीं हुई थी। हमारे पास क्या था? पोंग का वीडियो गेम। और हम अचरज करते हैं कि कोलंबिन सरीखी घटना या स्कूल में गोलीबारी कैसे चलती है। हमारी संस्कृति का भी बेहद यौनीकरण हो गया है, एक ऐसी चीज़ जो हर काल से ज़्यादा है आज। ज़रा सोच कर देखिए, फैमिली के साथ देखने को टीवी पर कितने घंटे मिलते हैं, उसमें भी कभी कोई अश्लील मजाक हो जाता है और जब माँ बाप ऊंची आवाज़ में बोलने लगते हैं जिसमें बच्चे सुन ना पाएँ।
हाँ।
आज हमारे पास गणना है तो दर्शाती है कि जितना ये सब सुनते देखते हैं बच्चे, उतना ही उनकी सेक्स को लेकर सक्रियता बढ़ती है। साधारण ज्ञान रखने वाले तक इस बात को बहुत पहले से जानते हैं, परंतु अब तो आंकड़े भी यही बात कह रहे हैं। रैंड कॉर्पोरेशन ने ये आ, सर्वे किया था कि इनके मुताबिक इन लोगों को कोई परवाह नहीं कि हमारे बच्चों की आ, उन्हें कोई फिक्र नहीं है अगर ये सेक्स में लिप्त हो जाते हैं और इसमें बीमार हो रहे हैं। अगर 8000 बच्चे रोजाना यौन संचारित रोगों से पीड़ित हो रहे हैं, उन्हें कोई चिंता नहीं कि ये ऐसे कपड़े पहनने लगे हैं जिससे बलात्कार का खतरा है। उन्हें कुछ परवाह नहीं इसकी कि बिन ब्याह के इसमें कितनी लड़कियां बच्चे पैदा कर रही हैं।
बिल्कुल।
करीब ढाई लाख हर साल की संख्या है ये है, और अमेरिका में गरीबी की मुख्य वजह भी आज यही है। पर इन्हें क्या, इन्हें तो बस पैसे बनाने की फिक्र है और इसके लिए किसी हद तक भी ये गिर सकते हैं। माँ बाप की तरह हम बस यही सोचते हैं कि बच्चे बस संघर्ष के दौर से चल रहे हैं, मगर हकीकत यह है कि अमेरिका में अब ईमान जैसी कोई चीज़ बची ही नहीं है।
हम्म,
जब कहा जाता था कि मेरे पास पैसा बनाने का एक गुर तो है, पर मैंने उसे इस्तेमाल इसलिए नहीं किया क्योंकि इससे किसी को नुकसान पहुंच जाता। और आज आलम यह है कि मेरे पास पैसा बनाने का कोई गुर तो है, मैं कहूँगा मेरे अधिकार हैं पैसा बनाना, और अगर तुम्हें मैं पसंद नहीं तो कोर्ट ले चलो मुझे, किसी को नुकसान होता है कोई परवाह नहीं मुझे। और फलस्वरूप हमारे नन्हे मुन्ने, हमारे बच्चे, हमारे नौजवान कीमत चुका रहे हैं इसकी। और जंग को लेकर जो आखिरी चीज़ ये है मैं देख रहा हूँ जिससे हमारे बच्चे फंसे हुए हैं बुरी तरह, वो है आसानी से उपलब्ध नग्न तस्वीरें। हम सबों को पता है पोर्नोग्राफी क्या बला है, किंतु ये पता नहीं कितनी बड़ी बला है। पुराने समय कम से कम कुछ प्रतिबंध तो थे, आपको बेचने वाले के पास जाना पड़ता था, छिपाकर मेज़ के नीचे से वो आपको देता था, आप घबराते थे क्योंकि कहीं माँ बाप या पड़ोसी को ना देख ले। परंतु आज तो ये बेडरूम में है, मुफ्त बटन दबाओ और बस।
बिल्कुल।
और यहीं से उनका दिमाग खराब होने लगा है। सर्वशन में उन्होंने पाया है कि जो भी इन सब से रूबरू होता रहा है बचपन में, वो शादी के बाद यौन संबंधों में सहज नहीं रह पाते।
बिल्कुल, हाँ।
80% बच्चे नग्नता का शिकार हैं, तो जो 50% शादी करेंगे तो उनका क्या होगा?
हाँ। <laughs>
समय आ गया है कि विचार करने का। आपकी पुस्तक बैटलफील्ड ऑफ द माइंड से हम ये काम पूरा कर सकते हैं। आज हर किसी अमरीका को, चाहे वो पासबान हो या व्यापारी, उससे इस पर ध्यान देना होगा। दूसरे विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड को याद कीजिए, नाजियों ने पूरा यूरोप ले लिया था। तब एक योजना की जरूरत थी, युद्ध योजना। उसी प्रकार हमने अनेक मिनिस्ट्रीज के साथ मिलकर टीन मीनिया को स्थापित किया है। विश्व युद्ध में मर्द मोर्चे पर गए तो महिलाओं ने फैक्ट्री में काम किया, हर किसी ने वॉर बॉन्ड्स खरीदे।
बिल्कुल सही।
आज जैसा जग दिखाई देता है वो वैसा न था। अगर ये योजना न बनाई जाती, यदि अगर हमने कुछ न किया तो यह अमेरिका कुछ और बन जाएगा। मसीह के पहले जैसा यूरोप था वैसा अधार्मिक बन जाएगा। फिर हमारे बीच ये सवाल उठेंगे कि यहाँ हम कैसे पहुंच गए, पर आज हम जानते हैं कैसे।
बिल्कुल, तुम्हें पता है रॉन कि अपने शब्दों में ईश्वर ने हमें अगली पीढ़ी के लिए जिम्मेदारी सौंप दी है। ये सोच ही गलत है कि जब ये बड़े होंगे तब हम तो यहाँ नहीं होंगे, इसलिए मेरी जिम्मेदारी नहीं है, मेरी समस्या नहीं है, परंतु हकीकत में हमारी ही जिम्मेदारी है ये, क्योंकि परमेश्वर बताता है कि हमें अगली पीढ़ी के लिए तैयार रहना है, वो सत्य को जाने, ये सुनिश्चित करना है हमें।
जी हाँ, जी।
यहाँ पर हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, फिर हम जब लौटेंगे तो जिस पर मैं बात करना चाहूंगी वो है कि मैंने सुना है, आप भी मालूम कर लें या जाने दें, जैसे इच्छा आपकी, कि ज्यादातर चर्च अपना अधिकतर पैसा वयस्कों पर लगाते हैं।
और बच्चे तथा युवाओं के लिए नहीं के नहीं के बराबर बजट है उनका, जबकि मैं सोचती हूँ कि उनके उनके लिए अधिक पैसा जाना चाहिए। हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और फिर लौट के ऐसी ही कुछ ज़बरदस्त बातों पर चर्चा करते हैं जिससे हम सबको मदद मिलेगी ये समझने में कि युवा वर्ग के लिए आज हमारी भी जिम्मेदारियां हैं कुछ। देखते रहिए। स्वागत है। हम टीन मेनिया के संस्थापक रान लूस से बात कर रहे हैं उस भयानक युद्ध के बारे में जो हमारी युवा पीढ़ी से लड़ रहे हैं इस जंग को झेलने में।
जी।
हम कैसे मदद कर सकते हैं इन्हें? रॉन, तुम कार्यक्रम के पहले हिस्से में वाकई काफ़ी कुछ अच्छी जानकारियां दे रहे थे उन हालातों के बारे में जिनमें हमारे बच्चे और युवा घिरे हुए हैं। आज हम चर्चों की बात कर रहे थे कि वो इन युवा वर्ग के लिए क्या दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं।
जी।
मैंने सुना है, पता नहीं सच है कि झूठ, पर मुझे थोड़ा सच सा लगता है कि अधिकतर चर्च अपने बजट का बड़ा हिस्सा वयस्कों की सेवा में ही खर्च करते हैं और बच्चों और युवाओं की बारी और उनका ख्याल बाद में आता है बचे कुचे में से। तो आपका क्या कहना है इस बारे में, क्या ये सच है?
जी, ये सच तो है। हमने भी कई राष्ट्रीय युवा निर्देशकों से इन खर्चों को लेकर बात की, बहुत सारी यूथ मिनिस्ट्रीज और युवा पासबानों से, और ये भी पूछा कि इस दशक में इतनी चर्चों और ढेरों मिनिस्ट्रीज के होते हुए हम चार प्रतिशत पे कैसे आ पहुंचे कि केवल चार प्रतिशत बाइबल पर आस्था क्यों रखते हैं?
किस चीज़ का चार प्रतिशत? फिर से कह दे, शायद कोई नया जुड़ा हो।
हालांकि इसमें कहीं ज़्यादा संख्या में लोग कलीसिया जाते हैं और ईश्वर के शब्दों के अनुसार जीवन चलाते हैं अपना, और ये उनका विश्वास भी है और जीवन की ये कार्यसूची भी। फिर भी चार प्रतिशत का ये आंकड़ा आया कहाँ से, जो पहले कभी न था? कैसे आ पहुंचे हम यहाँ पर? एक बात जो रह रह के सुनाई पड़ती है वो ये कि पासबान और कलीसिया के जो नेता हैं सिर्फ माँ बाप के और वयस्कों के ज़्यादा खुश करने में विश्वास रखते हैं, ना कि यूथ मिनिस्ट्रीज़ का ख्याल रखने में।
बिल्कुल।
ऐसा इसलिए कि दान देने वाले तो वही हैं और उनको चूटी काटना कौन भला चाहेगा। इसीलिए तत्व यही है कि अधिकार युवाओं की मिनिस्ट्रीज जो है वो देश भर में फैली नहीं है। युवा पासबानों को तनख्वाह तक नहीं मिलती, स्वयं सेवक की तरह काम कर रहे हैं वो, छोटी छोटी ज़रूरतों के लिए, युवाओं की इमारतों के लिए, युवा कार्यक्रमों के लिए, साउंड, लाइट और वीडियो वगैरह के लिए जो कार्यक्रमों के प्रभावी ढंग से चलाने के लिए ज़रूरी होता है, किसी के लिए पैसा नहीं है उनके पास।
बिल्कुल।
और इसीलिए सबको अहम सत्य यह है कि जब तक हम पिताओं का हृदय नहीं रखेंगे, बाप वाला मन नहीं रखेंगे, तो हार ही होगी, निश्चित हार होगी हमारी। आप मुझे एक ऐसी कलीसिया बता दीजिए जहां युवाओं की मिनिस्ट्री खूब फल फूल रही है, लेकिन एक कलीसिया है और एक पासबान है जिन्होंने ये काम अपने सर पे मोल लिया है।
और इससे वयस्कों पर आते हैं हम। मेरी अपनी बेटियों के चार बच्चे हैं और हमारा नाती भी आ, यौवन की दहलीज पर है। मेरी मेरी बेटी दो साल से उसके लिए उचित चर्च तलाशती फिरी, क्योंकि उसकी चिंता खुद को या अपने पति को लेकर नहीं थी, बल्कि अपने बच्चों के लिए ऐसे स्थान को लेकर थी जहां सही मिनिस्ट्री हो उसके वास्ते। मेरे विचार से कई आध्यात्मिक नेता ये सोचते हैं कि आ, ये सब बस वयस्कों के लिए है, क्योंकि बच्चों की देखभाल के लिए तो बहुत से लोग होते हैं, परंतु जहां तक लोगों के नज़रिए की बात है तो ये देख चर्च तलाशना पसंद करते हैं कि बच्चों और युवाओं के लिए कार्यक्रम कैसे हैं वहां।
बिल्कुल, रस्सी के अंतिम छोर पर होके उन्हें नहीं पता कि अपने बच्चों को प्रेम में बढ़ाने की सहायता वो कैसे दें, या प्रभु में उत्साहित करें, या कि वे कैसे परमेश्वर की वस्तुओं में रुचि रखने लगें। माता पिता को कलिसिया पे सब कुछ नहीं छोड़ देना चाहिए। हम सोचते हैं हमने उन्हें यूथ ग्रुप या संडे स्कूल में डाल दिया तो काम बन गया, फिर कोई उदाहरण नहीं देना है हमें, किंतु हमें जीते जागते उदाहरण बनना है यीशु के लिए। हम पूर्ण नहीं परंतु असली तो हैं, हमारा विश्वास असली है। गलती करके हमें बच्चों से क्षमा मांगनी चाहिए। उन्होंने परमेश्वर के प्रति हमारी लगन तो देखी है, हमारी कमजोरियां भी देखी हैं, और अब हम कमजोर नहीं, ये बदलाव भी वो देख रहे हैं।
बिल्कुल, मतलब बातों से ज्यादा कार्य से असर होता है उन पर।
सही बात है आपकी। आ, पर तथ्य यह है कि जब तक हम अपने बच्चों को छोड़ बाहर नहीं निकलेंगे तो ख़ुद को आ, हम हरा देंगे। ला लोग कहते हैं मैं अपने बच्चों में इतना उलझा हुआ हूँ कि किसी और बच्चे की तरफ वक्त ही नहीं दे सकता, मगर जिन बच्चों के परमेश्वर समान माँ बाप नहीं, उनकी मदद कौन करेगा, उन तक कौन पहुंचेगा? हम अपने बच्चों तक तो पहुंच जाएंगे, मगर फिर भी हारेंगे अगर अमेरिका हार गया तो। अगर चार प्रतिशत पर बात रुक गई तो कैसे समुदाय में फिर ये बड़े होंगे? इसीलिए जंग का ये बिगुल जो इस पीढ़ी को बचाने के लिए बजाया जा रहा है, उसमें माँ बाप की भी अहम भूमिका है कहीं ना कहीं। कम से कम वो अपने बच्चों को ये तो कह सकती हैं कि सुनो, हम तब तक कलीसिया नहीं जाएंगे जब तक तुम अपने चार दोस्तों को साथ न ले लो। दिन भर में आप इतना खर्च करते हैं तो क्या परमेश्वर के लिए नहीं कर सकते? बड़े बूढ़े घर पर मिठाई बनाकर पड़ोस के बच्चों को बुला सकते हैं। बहुत से बच्चों ने अपने नाना नानी दादा दादी को नहीं देखा। कितनी बड़ी त्रासदी है आपका ये सोचना कि आपने इतना कुछ बचाया जो आपके बच्चों के बच्चों के काम आए, पर दस से बीस वर्ष बाद आ, कहीं गाड़ी पटरी से उतर गई तो, और आप कहीं ये कहेंगे कि हमारे अमेरिका का क्या हुआ, तो सोचेंगे काश ऐसा नहीं हुआ होता, गाड़ी पटरी से नहीं उतरती अगर हमने ऐसा ना किया होता। तब जाकर आपको एहसास होगा कि बीस का होने से पूर्व ही इन बच्चों में निकेश कर देते तो शायद गाड़ी को पटरी से उतरने से रोक देते।
हाँ। तो मैं बताऊं रॉन, वैसे तो अपनी मिनिस्ट्री को भी मैं वयस्कों हेतु ही समझती हूँ, मगर कुछ साल पहले ईश्वर ने मेरे हृदय में बच्चों और युवाओं को लेकर ये बातें डाली और हमने सेंट लुइस ड्रीम सेंटर नाम से अंदरूनी शहर में एक चर्च शुरू कर दी। एक प्रमुख कारण, बल्कि असली वजह यही थी कि मैं इसे शुरू करके शहर में अंदरूनी इलाकों के युवाओं तक पहुंचना चाहती थी, जहां के बारे में मुझे पता था कि वहां जिंदगी नालों में डूबती जा रही है, और अगर उन्हें चुनने के लिए कुछ और नहीं मिला तो पूरी तरह बर्बाद हो जाएगा जीवन उनका। तो इसके परिणाम स्वरूप बिना ज्यादा मेहनत भी करे चर्च बनाने का फैसला किया हमने, क्योंकि जब तक हम वहाँ अपनी शाखों के जरिए ही पहुँचते थे, आज उस अंदरूनी इलाके में हजार लोगों की चर्च है, जहाँ पहले ऐसी गतिविधियाँ ना के बराबर थी और बहुत से लोग वहाँ सिर्फ इसलिए आते हैं क्योंकि उनके युवा वर्ग के लिए कई जबरदस्त कार्यक्रम हैं हमारे। और जब नौजवानों का जीवन समूल रूप से बदलने लगा है, वहाँ हमने अपनी मिनिस्ट्री के संचालन में भी कई परिवर्तन किए हैं पिछले कुछ सालों में। इससे मेरा तात्पर्य यह है कि अपने संदेश नहीं बदले हमने, ना ही अपनी नैतिकता बदली और ना ही अपने मूल्य बदले हैं।
जी।
बस Joyce Meyer Ministries की सजावट में थोड़ा सुधार लाया है, जिससे ये आज के नौजवानों को पुरानी और घिसी पिटी और बासी जैसी ना लगे। मैं समझती हूँ कि हर चर्च, हर मिनिस्ट्री को ये एहसास करने की ज़रूरत है कि उन्हें सम समसामयिक रहना होगा, समझौता समझौता नहीं करना है, मगर युवा पीढ़ी के अनुरूप भी होना है, क्योंकि क्योंकि वही भविष्य है इस देश के, हमारे देश के।
जी हाँ, दुनिया का कोई भी व्यापार हो, लोग जानते हैं कि अगर वो अपने चिप्स या फिर जूते सिर्फ साठ साल वालों के लिए बनाते रहे और युवा लोगों को ध्यान में रख अपनी शैली में बदलाव नहीं लाए तो बहुत जल्दी धंधे से बाहर हो जाएँगे वो। वो माने कौन? यीशु के अंग शायद। क्यों भला? क्योंकि हमने ही बस उनसे पैसा कैसे निकालें सीखा नहीं है। नाइक जानता है, स्टारबक्स जानता है, पर कलीसिया को पता नहीं। हम निवेश कैसे करना है सीखना होगा। सबसे बड़ी पीढ़ी है ये। अगर चार प्रतिशत ही रह गए तो सब हारेंगे। अमेरिका की हर कलीसिया हार जाएगी, यूरोप जैसी स्थिति हो जाएगी। हमारे जहाँ सुबह रविवार के दिन हजारों गिरजाघर सूने पड़े रहते हैं, हमारी भी यही हाल होने वाला है। फिर से अपना ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है। हमारी कलीसिया कैसी दिखे, नई सजावट और अधिक निवेश की आवश्यकता है। सार यह है कि जब अगले साल अपना बजट बनाए तो कलीसिया के लिए कितना निकालते हैं इस पर पूर्ण विचार किया जाए। ज़्यादा से ज़्यादा आवरण कीजिए, इसमें बच्चों की प्राथमिकता पर जोर दिया जाए। हम अपनी कलीसिया में ईश्वर से ये मांग रहे हैं कि एक लाख चर्चों में उनका युवा वर्ग दुगना हो जाए और पाँच साल तक ऐसा ही होता चले।
बिल्कुल बिल्कुल।
शिष्य बनाओ और दुगने बनाओ। सिर्फ दुगने करने से काम नहीं चलेगा, शिष्य बनाना होगा उन्हें। इसका अर्थ यह है कि चर्च को यानी कि कलीसिया को अगुवाई करनी पड़ेगी, वयस्कों को स्वयं सेवक, परामर्शदाता और मददगार का काम करना होगा। दीवानों की तरह जुटना पड़ेगा, नौजवान पासबानों को सामने आना पड़ेगा और यूथ मिनिस्ट्री चलानी होगी। वरिष्ठ पासबानों को पूरा समय देना होगा। दस की औसत भी लें तो तीन करोड़ युवक आपके पास आ सकते हैं। हमें हमें पिता का हृदय चाहिए। बच्चों पर ध्यान देंगे तो वो आपके निकट आएँगे।
वाह, बहुत खूब।
जो उनसे प्रेम जताएगा वे उन्हीं के पास जाएँगे। बदमाश गैंग उन पर ध्यान देंगे तो वो वहीं जाएँगे। ड्रग बेचने वाले उन पर ध्यान देंगे तो फिर वो वहीं चले जाएँगे। हम ध्यान देंगे तो वे हमारे निकट आएँगे। अगर हम और चाहते हैं तो हमें ध्यान देना पड़ेगा और हम उन्हें पालेंगे।
रॉन, मेरी जो ये किताब है बैटलफील्ड ऑफ द माइंड, इसके बारे में क्या कहते हैं आप? हालाँकि बच्चों के लिए ये किताब पंद्रह साल से है और मेरी सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताब है, पर मुझे बच्चों और नवयुवकों के लिए इस पर रूपांतरित करने की दिली इच्छा हुई। क्या नौजवानों के दिमाग में भी कुछ समस्याएँ हैं आज।
बिल्कुल यही तो बात है। बाढ़ की हमने अभी बात जो की थी उसका जो असर है वो इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हो गया है। आ, कितना घिर गए हैं वो लोग इससे। सप्ताह में एक बार वो दो या तीन घंटे के लिए कलीसिया आ जाते हैं, मगर बाकी समय बूम, आज जो संसार है उसमें हथौड़े चल रहे हैं। इसलिए अपने कार्यक्रमों में हम उन्हें योद्धा बनने की सीख देते हैं, सिर्फ एक संस्कारी मसीह नहीं बल्कि परमेश्वर के योद्धा बनने की, एक सैनिक की मानसिकता बनाने की। जैसा आ, हमने आपको पहले बताया, वो अंदर से कितना प्रेम करते हैं। जहाँ युद्ध से ध्यान आ, हटा या बांटा तो समझ लीजिए कि ढेर हो गए। और इधर हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है, वो कलीसिया तो आते हैं, यूथ ग्रुप में शामिल होते हैं, यूथ कैंप में जाते हैं, कैच द फायर जैसे सभाओं में शामिल होते हैं, सब अच्छा है, आ, परंतु जैसा ही बाहर गए दुनिया उनका ध्यान अपनी तरफ खींचती है, शरीर उन्हें आकर्षित करता है। हाँ जी।
बिल्कुल रॉन, मुझे खुशी है कि कल भी तुम हमारे साथ वापस आओगे। यहाँ फिर से हर कोई प्यार चाहता है, हर कोई पोषण खोजता है, हर कोई चाहता है कि उनका ख्याल रखा जाए। इसलिए प्रोत्साहित कर रही हूँ कि इन जवानों तक पहुँचिए और अपनी जिम्मेदारी उठाइए। आप ऐसे किसी इंसान को ज़रूर जानते होंगे जो अपने घर में अकेला रहता है, शायद उसे थोड़ा पितृत्व या और किसी को थोड़ा मातृत्व प्रदान कर सकते हैं। जैसा केस हो वैसी आप आप उसे मदद कर सकते हैं, पर सिर्फ घर पर मत बैठे रहिए ये सोचते कि ये किसी और की समस्या है। मैं चाहूंगी कि आप रान लूस के वेबसाइट टीन मीनिया में जाएं और मालूम करें कि वो सब क्या कर रहे हैं और ये भी देखें कि उन्हें कैसे मदद कर सकते हैं आप। इनकी वेबसाइट पे बहुत सी सूचनाएं हैं कि जैसे आप एक माता-पिता के रूप में कार्य करें जिससे आपके बच्चे सही तरीके से बढ़ सके और ये भी सुनिश्चित कर सके कि जो भी गलत जानकारियाँ उन तक पहुँचती हैं उन्हें वो ज़्यादा प्रभावित ना कर सके। मैं चाहती हूँ कि आप हमारे साथ बने रहें और दूसरी जानकारियां भी लें और इसके लिए भी प्रोत्साहित करना चाहूंगी कि कल फिर और ज्यादा के लिए आनंद लो प्रतिदिन जीवन का जरूर देखिए, जिसमें हम रान लूस के साथ कल फिर आगे बढ़ेंगे। परमेश्वर आपको आशीष दे।